कि कुट मॉर्णिंग दोस्तों नमश्कार क्या हाल चाल है आप सभी लोगों के और कैसे हैं आप सभी लोग यह कॉमेंट जूम कर देना कि सभी लोगों की तैयारी आप कैसी चल लाई है आप오 लोगों की तैयारी अब वह बएगी बात आप सभी लोगों के लिलिए 28Desum 28 of December, आज 28 December है और दो दिन बाद December का महिना समाप्थ और 2024 में हम लोग प्रवेस कर लेंगे हाना तो अभी तो अभी जैसे बहुत से ने देखा ना बहुत से ललके ना या बहुत से ललकिया ये मन में बसाई हुए है कि आज से नहीं एक तारिक से शुरू करेंगे तो अभी दो-तिन दिन न खो मौजमस्ती करते हैं उसके बाद एक तारीक से स्टार्ट कर देंगा देखना एक तारीक को सबसे ज़्यादा भीड कहाँ पे मिलेगी एक तारीक को सबसे ज़्यादा शुबय के टाइम जो भीड मिलेगी वो मंदिरों में होगी और सबसे ज़्यादा साम को भीड कहाँ पे होगी वो जिम में होगी क्योंकि सब एक तारीक से मंदिर जिम और ये सब उसब करेंगे और चार-पांच दिन बाद नॉर्मल वही कहानी जो चलती चली आ रही है तो बदलाओ की कोई निश्यत समय सीमा नहीं होती है बदलाओ की निश्यत कोई डेट नहीं होती है बदलाओ आज से अभी से तुरंट से प्रभावी होना चाहिए तो तो आप बदलने की इस्तिती में आ सकते हो किसी डेट का इंतजार करोगे किसी डेट के इंतिजार से अगर आपने आपको बदलोगे तो फिर नहीं हो पाएगा, हना, चलिए, तो सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों को राधे-राधे भिया, और यहाँ दखीगा, 30 तारिक को, 30 दिसंबर को बिल्कुल मत भूलिएगा, 30 तारिक को आप सभी लोगो की तरफ चलेंगे भाई आई कि मैं नेपाल जा रहा हूं एक जनवरी में मिथलेस माही बाबा हाँ ठीक है यह निकलो फटब फट पासपूर्ट वीजा बन गया की नहीं मौम्मद आशब गुड मॉर्णिंग खुशी रादे रादे किशू किशू कृष्णा जी रादे राद संधिया गुपता रादे रादे मीनी कुमारी गुड बॉर्णिंग मीनी तिलक वलिक रादे रादे नमस्कार गुड बॉर्णिंग और याद दखेगा 25 तारिक से लेकर दो जनवरी तक मत्रा में वो भयंकर भीड होने वाली है कि मत्रा के लोगों ने और मत्रा प्रशाशन ने अपील की है कि इन दुनों में मत्रा दर्शन करने ना आएं आप घर से ही दर्शन करें क्योंकि लाखों संख्या में पुजनिये जो प्रेमनंद भाराज जी है उनकी जो चलते हुए दर्शन देते हैं दो वज़े ढही वज़े तीन बज़े तो उनका भी वो रूक दिया गया है ऐसा सुनने में आया है तो इस बार और फिर 22 जन्वरी राम मंदिर का उठगाटन जो कि सबसे बड़ा देश में एक पर्व होगा तैवार होगा असली निव येर तो 22 जन्वरी को ही बनेगा इधर 22 जन्वरी को राम मंदिर का उठगाटन होगा और 24 जन्वरी को 24 घ तरफ आपते हैं में लोग यहां पर और आज का पहला कोशन यह है आंजर बता हो यह पर क्या हो जाएगा जंचिए अच्छ स्थी ने राज्च में किया है अंसर यहां पर क्या हो जाएगा पताईए तो याद अखीगा कि ब्रधान मंत्री दरेंद रमुदी ने किस राज्य में केंद सासित प्रदेश में नमो मेडिकल एजुकेशन एंड रिसर्च इस्टूट का उडखाटन किया है तो दादर और नागर हवेली और दवन दूपी यहाँ पे किया है ठीक है बहुत करेंगे 300 पार मुझे आखना चाहिए आज एक बर फटा फट शियर कर दो ठीक है तो क्या होगा अंसर यहाँ पे भी करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा भी विल भी दा राइट ऑप्शन आपके सामने होगा कि प्रधान मंत्री दरेंद रमुदी ने अरे क्या हुआ तुम लोग आंसर नहीं लगाए हो क्या एक बर दुवारा बताओ तुम लोग आंसर टिक नहीं कियो क्या तो पोल कैसे गड़बर हो गया भाई पोल ही गड़बर लगा दिया क्या बताओ तो को मैं चेक करता हूँ पोल कैसे गड़बर हो गया कि यह लोग पोले गलत लगाये हुएं यह तो कहाँ चलेगा बताओ अब बताओ एक बार अंसर अब बताओ कि नवो मेडिकल एजुकेशन एंड रिसेट्स इंसिटूट का उटगाटन किया है बताओ यह अब क्या अंसर होगा और एक बार यार आप सभी लोग शेशन को शीयर कर देंगे भीया हना इम्टेस्ट पूसे तक आपके शेशन एव्र生 चलि वहाई तो answer क्या हो गए आपे? बी, correct option होगा याद रखीगा? ठीक है अब वाग सही हो गया ना Next प्रोब अगला question अगला question कह रहा है कि किस राज की प्राचीन वस्तरकला माता नी पचेडी को GI tag दिया गया है किस राज की प्राचीन वस्त्रकला माता नी पचेडी को जी आई टैग दिया गया है याद रखी का राज्यकी प्राचीन वस्त्रकला को माता नी पचेडी जी आई टैग दिया गया है तो ये आपकी गुझरात याद रखी का गुझरात से ही पता चलाओगा आप सुभी लोगो को प्यूकि नाम ही ऐसा दिया हुआ है तो गुझरात में क्या है आपका ये आप दिया गया तो बी यहाँ पे भी राइट आप्शन हो जाएगा ठीक है आप लोग जानते हैं कि भारत की भारत की पहली पहली इस्टील रोड या सड़क कहां पे बनी थी कहां पर बनाई गई थी भाई कहां पर बनाई गई थी नहीं महराश्ट नहीं होगा विशाल बाबू गुजरात यहां पर होगा कि मातानी पछेडी जो वस्त कला है वो आपको जो मिला था वो गुजरात का है ठीक है तो यहां दखी का सूरत कहां पर मेरे भाई सूरत सूरत यहां पर राइट आप्शन होग इसको आप लोग याद दखी गए ठीक है नेक्स्ट भाई अगला कुशन आपके सामने ये रहा और प्रश्ट कह रहा है कि दुनिया के दस्वे सबसे उचे परवत अड्रपोड़ा परवत पर चड़ने वाले पहले भारतिये पुरुष कौन बन गए हैं अर्जुन बाचपई अर्जुन बाचपई नारेंद्र कुमार कुंतल जोशर और महन सिंग गुज्याल बताइए कौन भाईया पहली बार चड़ा है तुनिया के दस्वे सबसे उचे बताइए भाईया कौन चड़ा है भाईया कौन चड़ा है यहां दखीगा कि जो अनपूर्णा परवत है ना उसमें जो पहला भारती पुरुष बना है वो बना है अर्जुन बाचपई अर्जुन बाचपई ने इसकी चढ़ाई की है और यह खिताब इन्होंने हासिल किया है तो एक विलवीदा करेक्ट ऑप्शन यहां पर हो जाए विक्सित दुनिया का पहला नैनो डी एपी लॉंच किया है नैनो डी एपी लॉंच किया है अमिस्था, राजना सिंग, गिरिराज सिंग और अनुवाक सिंग ठाकुर तो मेरे भई याद कीगा जो पहला नैनो डी एपी है इसको लॉंच करने वाला अमिस्था, राजना सिंग, गिरिराज सिंग और अनुवाक सिंग तो जो पहला नैनो डियेपी था उसको लॉंच किस ने किया था ये शिश्वी ग्रह मंत्री अमित शाह ने किया था ज़ाद रखीगा अमित शाह को भारती राजनीती का चाड़क के कहा जाता है भाई अमित शाह को भारती राजनीती का क्या कहा जाता है चाड़क के कहा जाता ह मेराथन का टाइम आपका सुबह 8 बजे से रहेगा लेकिं 30 तारिक को रहेगा भाई एक बार सेशन को शेयर कर दो यह आकड़ा 300 पर पहुंचाओ भाई एक बार है यह आकड़ा 300 पर पहुंचाईए अगले कुशन प्यों अगला कुशन किस राज और केंद सासित सिंथन स्थर फेश्टिबल आयुजद किया गया है किस राज और केंद सासित में सिंथन स्थन स्थरो फेश्टिबल पूछा गया है कौन सा सिंथन स्थन स्थरो फेश्टिबल न्यू देली जम्मू कश्मीर पंजाब और हर्याडा न्यू देली जम्मू कश्मीर पंजाब और हर्याडा आंसर बताओ यहां पे क्या हो जाएगा तो यह जो फैस्टिबल है ना भाई यह जो फैस्टिबल है यह खुप सुरत हसीन वादियां पर आयुजित किया जाता है जिसको भारत का स्वर्ग कहते हैं खुप सुरत हसीन वादियां जिनको क्या कहते हैं भारत का स्वर्ग कहते हैं तो क्या आंसर होगा यहाद अखी का जम्मू एंड कश्मीर जम्मू एंड कश्मीर यहाँ पे बी करेक्ट आप्शन हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर कि किस राज और किंदर सासित सिंथन्स तो फेस्टिबल आयुत किया गया तो जम्मू कश्मीर में किया गया है मेरे भाई, कहां पर किया गया है, जम्मू कश्मीर पावन, A will be, no, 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 A will be not answer, B, B answer हो जाएगा, my brother, B, चलिए, next प्याइए, अगला, अगला question कह रहा है कि भारत का पहला cable stair rail, bridge हाली में कहां बनकर तयार हुआ, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गंगटोक, शिमला, आपको बता रहा है, भारत का पहला cable stair rail, bridge कहां, हाली में, कह हाथ बनकर तयार हुआ, जम्मू कश्मीर में, लद्दाख में, गंगटोक में, या फिट सिमला में, हाला, बताओ, आंसर क्या हो गए आपे, भाई, तो आप सभी लोग जानते हैं, कि केवल stair rail bridge, हाला कि इस question को ना, ये पर कहीं, आया भी है, बाई, केवल stair rail bridge, ये आया भी ह कहीं, अब ये कहां आया है, ये ध्यान में नहीं आरा मुझे, किसी exam में पूछा गया प्रस्न है ये, हाला, तो ये आपका हुआ है, जम्मू कश्मीर में बनकर तयार हुआ है, ये exam में पूछा गया प्रस्न है, बाई, जम्मू कश्मीर में बनकर तयार हुआ है, एक्जाम म रखेगा करेंट फेर के 20 से 25 पर आपको मिलेंगे भी पीएसी में ठीक है नेक्स्ट पाइए और सुनो इस बार यूपी पुलेस का फॉर्म जितने भी एज वाले लड़के हैं 18-22 और लड़कियों में 18-25 जितने भी हो सभी फॉर्म डालोगे कोई यह नहीं कहेगा सरुत्तर प्रद्प्रदिस में नोकरी नहीं करनी नेकि नहीं है बात है इसा कुछ नहीं है पेपर का पैटनiß समझो चीजों को समझो में राज़निकर प gentल जाता है वापस आ जाता है मंगा दे मंगा दे तो ठंडी हो गई या था समझ रहो कि नहीं हाँ चलिए अगला कुशन कि किस राज्य के सिमली पाल टाइगर रिजर्व में एक दुल्लव एक दुल्लव मेलाइस्टिक बादम्रत पाया गया है बताओ भई क्या अंसर हो गई इसका तू याद दखेगा कंडाटक में उडिसा में मध्यप्रदेश में और गुजरात में कौन सा कहा रहा है सिमली पाल टाइगर रिजर्व आप लोग जानते उच्छी तरीके से कहां है आपका उडिसा ठीक है अगला प्रशन आपके सामने ये रहा और कॉशन कहा रहा है कि कैपलर क से आकलों के अनुसार साओधी अरब को पीछे छोड़ते हुए यूरोप में रिफाइनद इरधन का सबसे बड़ा आपउूर्ती करता बन गया है बांगलादेश-श्री-लंका चीन-और भारत भांगलादेस श्री-लंका-चीन हो भारत कौन सा बन गया है भाई बांगलादेश, स्रीलंका, चीन और भारत तो याद रखीगा कि अगर मैं बात करूँ कैपलर के आगडों के अनुसार ना हाँ, इंडिया इंडिया जो आपका है वो रिफाइंड इर्धन का सबसे बड़ा अपूर्ती करता बन गया है तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा भारत इंडिया थाना क्या अनसर होगा भारत इंडिया यहाँ पर हो जाएगा और देखो भाई, पहले भारती कॉंग्रेस ने भारत जोडो यात्रा निकाली भारत जोडो यात्रा निकाली अब मेगाले से निकाल ला है ना मेगाले से मुंबई तक भारत न्याय यात्रा निकाल ला है राहुल गांदी जी तो इसमें सोचने का विशह ये है कि मिस रीती नमस्कार रीती जी नमस्कार इसमें सोचने का विश्य है यह है क्या भारत जोड़ो यात्रा से इस चुनाओं में असर पढ़ेगा लोग कॉंग्रेस को पसंद कर रहे हैं या भारत नाय यात्रा से कॉंग्रेस के प्रक्ति लोगों का समर्थन बढ़ेगा दोनों का सवाल अलग है इस समय आपको सोचना है तार्किक तरीके से भावनाओं के तरीके से नहीं सोचना कि नहीं नहीं हर घर में गूजेगा है बारत का बच्चा बच्चा है भावनाओं में बहके नहीं तार्किक उद्देश से आपके भविश्य के उद्देश से तार्कि बार याद नहीं आया कि भारत का युवा उत्तर प्रदेश का युवा विरोजगार बैठा है और एक युवार में तुमने भर प्लेट उसको खाना दे दिया लिए खा लिए तो कहीं न कहीं इसका असर तो आगे दिखें कहीं दिखेंगा हाना याद रखीगा जैसे कि लिख रहे हैं मंजय सिंग पटेल फ्यूचर इस मोधी ठीक है कोई दिक्कत नहीं फ्यूचर मोधी जी हैं हमेशा रहेंगे लेकिन तार की सोचने का थोड़ा सा आपके पास भी समय है आप इसको सोचिए है ना चलिए नहीं यूपी पुलिस में यूपी के लड़कों को ही छूट दी गई है बिहार के लड़कों को नहीं दी गई है यूपी के लड़कों को ही छूट दी गई है बिहार के लड़कों को नहीं दी गई है तो इसलिए ध्यान दखना तुम लोग अच्छी तरीके से किस राज्ज में दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइंडरी लिए बिहार के लड़कों के लिए नहीं नहीं है जो उत्तर प्रदेस वाले हैं उन्हीं के लिए है ठीक है महाराष्ट उत्तर प्रदेस राजिस्थार और मध्यप्रदेस किस राज दुनिया का सबसे बड़ा refinery complex बनाया जाएगा महराष्ट उत्तर प्रदेश राड़िस्थार और मद्द प्रदेश तो याद रखीएगा जो सबसे बड़ा refinery complex है यह आपका महराष्ट में बना जाएगा भई कहां पर बना जाएगा महराष्ट ठीक है जो सबसे बड़ा आपका क्या है complex ही आपका महाराश्ट में बनाए जाएगा clear रहें आपे महाराश्ट में next भई अगला भाई ये question बहुत बढ़िया प्रश्न है किया है महाराश्ट के उप मुख्यमंत्री देवेंद फड़नवीश ने किस देश में 36 सिवाजी महाराश की पतिमा का अनावरण किया है वह यह important question है ये आपसे ना 24, 25, 26, 27, 28, 10 साल तक पूछेगा ये ये 10 सालों तक पूछेगा हा ना चलिए और जिनकी एज निकल गई है और जिनकी एज कॉंश्टेबल के लिए आज जिनकी एज कॉंश्टेवल के लिए देखो मेरी बात सुनो यह जो प्रस्टन है ना यह काफी important question है यह आप से पूछेगे यह पूछेगा ठीक है यहाद दखेगा तो answer क्या होगा यहाँ पे मौरिशश सिंगापूर मलेशिया भांगलादेश तो question क्या कह रहा है कि महराष्ट के उप मुख्यमंत्री देवेंद फडरनिवीश ने यह हम भी पुलनिस का फॉर्म में अगर हम भीषार वाले भरे तो किया यूपी बेपर देने जाना पड़े है नहीं यूपी नहीं क्या नाम है योगी जी कडालाची को खरीद रहे हैं कराची सेंटर पड़े कैसी बात करते हो जहां का सेंटर होगो वहीं न जाओगी पेपर देने सर गल के लिए कैसा रहेगा यूपी पुलिस का डालू या ने पली विश्रा डाल दो अब बस सोचो यार अब लड़का लिड़की कुछ नहीं साब एक है बराबर साब डाल दो फ और राजिस्थान आसर बताओं यहां पर क्या हो जाएगा अघर डिजशनी लाइंड आता है जिस पर आप अंदर जाओ तो आपको खिलने कुझने के लिए बहुत सारे जूले और उसम मिलते हैं यह से ही उत्तर प्रदेस की सरकार ने रामा लैंड बनाया है आप वहां तो आनसर यहां पर क्या होगा उत्तर प्रदेस क्या होगा यहां पर यूपी विल बीदा यानी बी करेक्ट आप्षिन यहां पर हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट पर अगला प्रश्चन आपके सामने यह रहा और प्रश्चन कहा है आप हैं उत्तरप्रदेस मद्ध्रदेस कर्नाटक और तमिल नाडू बान्धा गोयर टाइगर रिजब जिसको पता है बान्दा गोयर टाइगर रिजब और रूत वा शे आ अंसर बता देगा भागो ऑज इसको नहीं पता है वो लगाएगा क्या लगाएगा तुक्का है बताइए है 46 N eli 26 ही में तो नहीं डाल पाहूग आप भेएज अप अशाइए की तरफ बढ़िए सब ensuiteरुशन औ को इस ब Almost किराई कि किस राज्य के बांधवगा टाइव इसवर के अनुदर 2000 साल पुरानी आदिरिक सम्भिटा के अफ्षेश मेलिए क्या सोच नहीं था भाई भी увер लगए आगžeं बर जाना था yeah be answer लगा के क्या ऻब जाना था आगे बर जाना था ठीके याद रखीगा, अच्छा मुझे बताओ, कि किस राज के इसलाम नगर का नाम, याद रखीगा, किस राज के इसलाम नगर का नाम, बदल कर जगदीश पुर रख दिया है, बताइए, कौन सा वो श्टेट है, जिसमें एक था इसलाम नगर, उसका नाम बदल कर जगदीश पुर रख दिया गया है, बताइए, हैद्राबाद, OBC का इलाखा, भोपाल, बेरी गुट व्रीती, बहुत बढ़िया, मध्य परदेश बहुत बढ़िया, पाश शाबाश बहुत बढ़िया, UP बहुत बढ़िया, UP बहुत बढ़िया, बहुत बड़िया भाई मध्ध परदेश ये हैद्राबाद वाला जो था न ये दिल को छूग गया यार ये हैद्राबाद वाले दिल को तच करके चला गया भाई को सोचा ही नहीं तुमने चलो अगले कुशन की तरफ हो किस राज में भारत का पहला अंतरजाष्टिय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया जा रहा है महाराष्ट उत्तरप्रदेश राजिस्थान और अशम किस राज में भारत का पहला अंतरजाष्टिय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया जा रहा है महाराष्ट, उत्त्रप्रदेश, राजिस्थान और असम आंसर बताओ यहाँ पे क्या हो जाएगा भीया बहुत बड़िया कहाँ पर मनाया जा रहा है बताओ भई बताओ पहला अंतरदाश्टी मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया जा रहा है महाराष्ट, उत्तरप्रदेश, राजिस्थान और असम एक बड़ा सा कॉमेंट आ रहा है जड़ा इसको देखना वो भाई साव अलग भी जी है बड़ा सा कॉमेंट हाँ इसको रोकना थोड़ा सा जाम पे जाम पीने से क्या फाइदा जब तक सुबह तक उतर जाएगी पीना है तो विवेक सर का करेंट अफेर पियो सारी जिंद्गी नसे में गुजर जाएगी इसका स्क्रीन सोट ले लो जरा क्या हो यह सेरोस आईडी मुझे लगा वो खटरनाग इस कड़ा उठे यार चलो क्या होगा असम असम यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा अंतराश्ट यह मैंटी पॉडर लोजिस्टिक पार्क ठीक है यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा यह आपका असम में बनाने का चल लाए ठीक है असम में ठीक है चलिए नेक्स्ट में आये अगलागोशन अगलागोशन आपके साफ़ी यह रहा केंद्री मंंत्री नित्यानन्द राय ने किस राज में दाव की भूमी बंतर禅गा का उठगाटन किया है दाव की भूमी बंदरगा का क्या किया है उडगाटन किया है पता भाई साब कहां से बना के लाया ये है चलो बहुत दिनों बाद क्लास में इतनी हसी आई ये है क्या लेकर से पीना है तो करेंट अफियर्ग पी ओ गजव का मतलब। देख़ा मतलब। बच्या को देखो क्या हो गए आपर सथा विजल्कुल मेध है यहां पर राइट ओप्ट हो जाएगा Adventures x ठC दी विल वीदा correct option यहाँ पर हो जाएगा डी मेगाले पर पर किया था यह जो दाव की भूमी बंदरगा का उठगाटन किया गया था मेगाले पर यह दखेएगा नेक्स्ट पर यह आई अगला question अगला question यह आपके सामने की उत्तर प्रदेश के किस जिले में हाली में पहले pharma पार्क की स्थापना को मंजूरी दी गई है ललितपुर, आगरा, मतुरा और वरारसी उत्तर प्रदेश के किस जिले में हाली में पहले pharma पार्क की स्थापना की मंजूरी दी गई है यूपी का कैसा पहला कौन सा जिला भाई तो याद रखी गई आपे यूपी का जो आपका ललितपुर, जो ललितपुर जिला है ना, इसी की स्थापना की ललितपुर में स्थापना की मंजूरी दी गई है कहाँ पे ललितपुर में तो A यहाँ पे correct option हो जाएगा ललितपुर उपी के ललितपुर में इस्थापना की क्या दी गई है बंजूरी दी गई है अच्छा आप लोग जानते हैं कि आगरा की स्थापना किसने की थी कॉमेंट करके बताओ जरा बिलकुल सिकंदर लोदी ने की थी और कब की थी पंदरा सो चार में की थी हना कब की थी सिकंदर लोदी हना सिकंदर लोदी और कब की थी या दखीगा पंदरा सो चार में की थी कब की थी मेरे भाई पंदरा सो चार में की थी ठीक है सिकंदल लोगी नहीं की थी और फंदा सो चार में की थी नेक्स्ट पर ये अगला कोशन अगला कोशन आपके सामने ये रहा कोशन कह रहा है कि किस मंत्राले ने हाली में Learning Management Information System सच्छम लॉंच किया है स्वास्त मंत्राले Ministry of Health Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of Finance और Ministry of Law and Justice बताइए देखो यार आप भी नए साल में कुछ नकुछ सोच चा रहे होंगे किस नए साल में हम ये स्टार्ट करें और मेरा भी ये मतलब मेरी दिल की इक्षा है कि मैं इस Current Affairs की क्लास को बिहार Current Affairs की क्लास को मतलब सर्फ सेष्ट क्लास की रूप में देखना चाता हूँ मैं इतना बड़ा ध्यापक टीचर तो नहीं हूँ लेकिन जहां कभी अगर करिंट अफेर की बात चले तो थोड़ा सा नाम मेरा भी लिया जाए इतना मैं भी चाता हूँ तो ये सर्फ कुछ आपके सपोर्ट से ही हो सकता है सिर्फ आपके सपोर्ट से हो सकता है देखो इतना तो पैसा नहीं कि दे के कहीं पर भाई वो करवा लिया जाए हना सेर्वेर करा लिया जाए इतना तो कुछ है नहीं चोटा मोटा है बस आपने लोग का सैयोग है और उसी सैयोग के बल पे ये एक दिन जरूर होगा हाना चलिए तो आंसर बताएं यहाँ पे क्या होगा तो यहाँ दखीगा आंसर यहाँ पे क्या होगा स्वास्त मंत्राले मैनेस्ट्री ओफ हेल्थ हाना ए विल बी दा राइट Ministry of Health यहाँ पर right option हो जाएगा ठीक है, Ministry of Health ने ही Learning Management Information सच्छम launch किया है हाणा, याद रखीगा चली, तो answer क्या होगा यहाँ पर, A correct option आपके सामने हो जाएगा, next पर यह अगला अगला question आपके सामने यह रहा और प्रश्ट आप लोगों से कह रहा है किस राज्य सरकार्ड ने अपनी तरह का पहला State Robotics Fame Work launch किया है कौन सा याद रखीगा State Robotics Fame Work launch किया है तेलंगाना, उडिसा, मध्ध परदेश और महराष्ट तेलंगाना, उडिसा, मध्ध परदेश और महराष्ट बताई भई यह answer क्या होगा Robotics Fame Work को क्या किया है launch किया है तो Robotics जो Fame Work है इसको launch किया गया है तेलंगाना में कहां पर किया गया इसको इसको launch किया गया भाई तेलंगाना में इसको launch किया गया है तो A will be the correct option आपके साबने हो जाएगा ठीक है A will be the correct option आपके साबने हो जाएगा A तेलंग आना में इसको launch किया गया है नेक्स्ट पर यह आपना अगला question कहा रहा है कि Senatable Aviation फ्यूल का उप्योग कर commercial उडान संचालन करने वाली पहली भारतिय एरलाइन कौन सी है ठीक है भाई Spice Jet Airlines Indico, Vistara और Air India पताईए मेरे गुरू कौन सी होगी यहाँ पर तो देखो सबसे पहली बात यह है कि यहाँ पर कोशन को ध्यान से पढ़ना कराया कि Aviation Fuel का उप्योग कर ठीक है कोशन को ध्यान से Aviation Fuel का उप्योग कर commercial उडान संचालन करने वाली भारत की पहली एल लाइन कौन सी तो मेरे भाई Vistara Airline कौन सी है Vistara Airline है तो आंसर क्या होगा यहाँ पर आंसर यहाँ पर हो जाएगा C C correct option होगा क्योंकि यह आ रखो ना Aviation Aviation Fuel का उप्योग कर जहाँ पर यह Aviation Fuel आएगा तो आपका आंसर वistara Airline पर चला जाएगा क्लियर है यहाँ पर C will be the right option आपके सामने हो जाएगा ठीक है next पर आओ भई अगले में आओ अगला कह रहा है यहाँ पर मेरे भाई question कि reading launch हासिल करने वाला भारत का पहला Hawaii अड़ा कौन सा बना है कौन सा reading lounge reading lounge हासित करने वाला भारत का पहला Hawaii अड़ा कौन सा बना है current affair सिर्फ keyword के माध्यम से ही आप याद कर सकते हैं हना यह GKGS नहीं है कि एक बार पढ़ लिया हो गया कम इसमें आपको जैसे aviation fuel आ गया विस्तारा यह अनलाइस याद कर दीजिए हना अभी पढ़ाऊंगा पूरे साल का तो PDF आपके पास आही जाएगी तो अगर हो सके तो छोटा छोटा नोट्स बना लीजिएगा अगर हो सके तो छोटा छोटा नोट्स बना लीजिएगा नहीं तो एक तारिक से आप लोग बिल्कूर नोट्स बनाना शुरू कर दीजेगा देखो अब यहाँ पर कहा रहा है कि रीडिंग लाउंस हासिल करने वाला भारत का पहला हवाई अब हमें सिर्फ यह पता हो ला चाहिए कि रीडिंग लाउंस हासिल किस ने किया है तो भाई यह किया है आपका याद दखीगा चेन्नई अंतराष्टी हावाई अड़ा इंद्रा गांदी अंतराष्टी हावाई अड़ा और राजीव गांदी लाल बहादूर सास्ति तो याद दखीगा मेरे भाई लाल बहादूर सास्ति यह अंतराष्टी हावाई अड़ा न सर बिहार ससी में करेंट कितना कोश्यन आएगा शैफुद्दीन अंसारी लगबग लगबग मान के चलो 10 कोश्यन आप पाल लो कि अब करेंट कर दिया गया है हिस्ट्वी से पॉलिटी जिग्राफी तो यह करेंट करके तो वही आपकी जो संख्या पहुंसती है वह बीस से पच्चीज भी पहुंस सकती है तो इसको आप लोग याद दखेगा नेक्स्ट पर यह अगला अगला कुश्यन आपके सामने यह रहा और प्लस्ट आपके सामने आ गया है कि किस राज में सी हैरियर संग्राले का उठगाटन किया गया है किस राज में सी हैरियर संग्राले का उठगाटन किया गया है आंध्र प्रदेश वैष्ट बेंगॉल ते तेलंगाना और केरल बताइए तेलंगाना और केरल तेलंगाना और केरल सी हैरियर संग्राले का उठगाटन किया गया है अमित भगत क्या आल चाले भई एक वो बीजेपी क्या नाम था उसका राहुल था वो एक दिन फोन किया उसके बाद फिर वो क्लास में कभी दिखता ही नहीं पता नहीं कहां गयाब हो गया है बाकी तो तुम लोग दिखी जाते हो हाँ वई तो याद दखीगा सी हैरियर संग्राले का जो उठगाटन किया गया है वो आंध्र प्रदेस में किया गया है ठीक है कहां पर किया गया है आंध्र प्रदेस में तो ए भी दा करेक्ट आप्शन यहाँ पर हो जाएगा आंध्यपर्देश हानद होगा तो पहले इसमारं जेशन गुरोजी यूट्यूबर नेगा बीजेबी नाउल अच्छा यूट्यूबर बनेगा बन जो भाई यूट्यूबर यार अब यूट्यूबर पर हमें समझ में नहीं आया कि अपना चैनल कैसे क्रियेट किया जाता है कुछ आज तक पता ही नहीं चला भाई पढ़ाते पढ़ाते लगभग हो गया मुझे ऑनलाइन में चार-पांस साल तो लगभग ऑनलाइन होई गया लगभग भारत की सबसे बड़े बड़े इंसिट्यूट में भी ऑनलाइन पढ़ाया है लेकिन कभी इन चीजों के पीछे नहीं बागा इस्टागराम में थोड़ा वीडियो वीडियो डाल देता हूँ है चलिए तो बात करते हैं लोग यहां पर की सतत विकास लक्षों की दिसा में प्रगती को ट्रेक करने वाला पहला भारतिये कौन सा बन गया है आपके सामने भोपाल जैपुर इंदौर और दहरादुन भोपाल जैपुर इंदौर और दहरादुन आंसर आपको बताना यहां पर क्या हो जाएगा भाई आंसर आपको बताना है यहाँ पर क्या हो जाएगा बताईए क्या आंसर होगा इसका इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा भाई कि सतत्विकास लक्षों की दिसाक में प्रगति को टेक करने वाला पहला भारती सहर कौन सा बन गया है अब इसने बड़ा कंफ्यूजन वाला कोश्चन दे दिया है अब इसने क्या है बड़ा कंफ्यूजन वाला कोश्चन दे दिया अब यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो भोपाल जैपूर इंदौर दैरा दून नहीं होगा उत्रा घंड का है नहीं MP का ही है अगर यहां मद्ध प्रदेश देता तो हम सीधे मद्ध प्रदेश आंसर टिक कर देते हरा तो इंदौर को की बात करें हम लोग तो इंदौर तो स्वच्छता की छेत में सबसे बड़ी है जैपूर भी हड़ गया यहां से जादिस्थान का बचा अब बचा भोपाल और इंदौर इसमें कोशन मार्क लगा लेते हैं यार थोड़ा सा ना इसको एक बार मैं देख लेता हूं क्योंकि MP कही है और MP में अब इसने जिले का नाम पूछ लिया है सतत्विकास लक्षों की भोपाल आंसर लगा रहा हूं भोपाल ही सही होना चाहिए हना क्योंकि यह जो प्रस्न है ना इसके आंसर बदल दिये गए हैं अगर यहां पर उता ना उत्तर प्रदेश बद्ध्य प्रदेश दादिस्थान और हर्याना तम वहां पर हम बद्ध्य प्रदेश आंसर टिक कर करेते हाना लेकिन कभी कभी होता नहीं है कि वह पूछे लेता है वहीं से हाना चलिए बहुत बढ़िया है भोपाल कंफर्म होगा ना ठीक है सर एकनॉमिक्स जेोग्राफी की क्लास कब से स्टार्ट होगी शुती कुमारी शुती किसमें आप कह रही हो या फिर आप उसमें क मैं देख लेता हूँ एक बार एस पी अजीम साहिब सर एक कोश्यन पूछना था हा तो कोश्यन पूछना भाई यह यह क्या लिख के बेज रहा है कि बिगेन बोई भोपाल है सर 110 परसेंट ठीक है बहुत बढ़िया भाई बहुत बहुत धन्यवात आई अगले कुश्यन की तरफ अगला कुश्यन कह रहा है कि किस राज किस राज मंत्री द्वारा कान अंतरराष्टिय फिल मोहस्तव में भारतिय प्रतिनिधित्तों का किया गया था कि ऐसे आता यह आंसरण यहां पर क्या होगा YouTube के करता हो इस पर चल्चा करता हुं भाई बाते इस पर हम लोग करते हैं इस पर चल्चा करते हैं सिशलके ठीक है कि YouTube पे और हम क्या कर सकते हैं यहां पे रामदास अठावले राव इंद्रजीत सिंग ठीक है देखिया दखीगा रामदास अठावले राव इंद्रजीत सिंग डॉक्टर एल भुरुगन और जितेन सिंग मुरुगन से वो याद आ गया ना कौन सी पिच्चर थी जुकेगा नही पुस्पा वाली उसी में कोई मुरुगन था ना यहां भी मुरुगन ही है यहां भी क्या है यहां पे डॉक्टर एल मुरुगन ही है प्रतिनिद्व मंडल का क्या किया था नितर तो किया था तो मुरुगन नहीं किया था तो यहां दखिए यहां पे आंसर क्या होगा सी सी कर नेक्स्ट भाई अगला कुशन अगला कुशन कह रहा है कि राज्यमंत्री डॉक्टर जीतेन सिंग ने कहा पर आठवी भारती पेंशन अदालत का उठगाटन किया है कहा पर आठवी अखिल भारती पेंशन अदालत का क्या किया है उठगाटन किया है बताइए आप तो question पूछ तो तब तो भाई तुझे reply मिलेगा अब तो question पूछ नहीं रहा है पूछे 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 लगाए पड़ा तो कहां से reply मिल लेगा बता तो question पूछो यह reply मिलेगा तीस तारिक को याद रखना 30 दिसंबर सारे रिकॉर्ड तूट जाने चाहिए 30 दिसंबर वाले दिन सारे के सारे रिकॉर्ड मुंबई नहीं दिल्ली दहरादून और जैपूर तो याद रखीगा कि यह जो किया था मेरे भाई जितेन्द मंत्री ने कहा पर न्यू देहली पे तो न्यू देहली विल बी दा करेक्ट आप्शन आपके सामने हो जाएगा न्यू देहली तो बी विल बी दा राइट आप्शन आपके सामने यहाँ पर हो जाएगा भी ठीक है, B will be the correct option आपके साब नहीं आपर हो जाएगा, next प्राव अगला, अगला कुशिन कह रहा है आप है कि भारत के किस राज्य में, भारत के सबसे, भारत के सबसे, skywalk pull का उडगाटन किया गया है, सबसे बड़ा skywalk pull का उडगाटन किया गया है, बताईए भाई, भी याद दखीगा, यह आपका तमिल नाडू में, ठीक है, तमिल नाडू, क्या अंसर होगा मेरे भाई, तमिल नाडू will be the correct option, यानि B, right option आपके साबने हो जाएगा, ठीक है, B, अच्छा, यह बताओ, बहुत लड़के कह रहे थे, कि सर, इत्यास की क्लास से स्टार्ट नहीं हो रही है, हिस्ट्वी की क्लास से स्टार्ट नहीं हो रही है, तो आप सभी की बात देखते हुए, मैंने बाच्चित की management से लेके, कि भाईया, इत्यास की, तो हो सकता है कि आपका जन्वरी में, दो जन्वरी या तीन जन्वरी से, समय अभी कोई decide नहीं है, समय अगर होगा, तो एक से दो के बीच में ही आपकी क्लास हो सकती है, मैं भी, एक से दो के भीच में ही क्लास आपकी हो सकती है तो हो सकता है कि आपकी दो जनवरी या तीन जनवरी से हिष्ट्वी की क्लास वापस फिर से स्टार्ट कर दी जाएगी ठीक है और इस बार पूरा आपका कराय जाएगा ठीक है चलिए तो क्या answer हो गए यहाँ पर MCQs लगाईए सर अच्छा MCQs ही तो और यह क्या है theory no theory boring लगता है अब theory boring लगे यह ना लगे वो चलग चीज है भाई आपका नाम बाहु बली है या विवेक सर reply आपका नाम बाहु बली है या विवेक सर इसको reply कर दो भाई इसको reply कर दो अमित भगत जा रहे हैं खेत में पानी पटाने गे हूँ के अरे भाईया चलो एक और question करो उसके बाद फिर finish करते हैं फिर paid class है मेरी याद अगला है कि प्रदान मंत्री दरेंद्र मोदी ने कहां पर अंतर राष्टिये संग्राले एक्सपो 2023 का सुभारंब किया है देहरदूर मुंबई नई धिल्ली और चैपुर तिलक मलेक तुम हुए नहीं किया अभी तक अंब्लॉक नहीं किया अभी मैं फोन करूंगा उसको हड़काता हूं उसको नहीं मानेगा तो दो मुका देता हूं दंदनाते विगर जाएगा फिर वो फिर अंब्लॉक करना पड़ेगा सारे लोग को अनवलॉक करवाता हूं जितने भी ब्लॉक है सहबे को अनवलॉक करवाता हूं क्या अंसर होगा तो या दखी का New Delhi क्या अंसर होगा तो या दखी का New Delhi will be the correct option ठीक है तो C यहाँ पे right option हो जाएगा New Delhi बेरे बाई ठीक है चलिए तो ये थे आज के 25 कोशन का इंटर फिर के जो मैंने आपको करा दिये हैं इसमें पहला इस्थान जो आया है वो आया मनीश शर्मा का किसका आया है मनीश शर्मा का पहला इस्थान फिर आपका बिगेन बॉई फिर माही फिर अनमोल कुमारी ठाकूर प्रिंस सिंग अलोग अलवी मिश्रा कारिफ अफ्रीदी कामिनी सोनी सिंग एमडी हुसेन और संधिया गुपता सुरुची और यह सारे लोग यहां पर है ठीक है तो बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी साथियों का जितने जिसका भी नाम यहां पर है बाकी 30 दिसंबर भाई याद रखना 30 दिसं को हम लोग कुरी साल का करेंटर करने वाले हैं ठीक है 30 दिसंबर को तो रेडी रहीएगा 30 दिसंबर को पुरे साल की करेंटर के लिए तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे आप सभी लोगों से नेक्स्ट लास में तब तक के लिए जय हिंग जय भारत है